हेलो फ्रेंड्स, इस समय आप अगर nursery से कोई पौधे लाते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, ये आठ प्रकार के जो पौधे हैं ये आप nursery से इस समय लाएँगे तो आप कम से कम, अगर आपके वहाँ मौसम अगर संतुलित रहता है, ज़्यादा एकदम से गर्मी स्टार्ट नहीं होती है, तीस से पैंतीस डिग्री तक टेम्परेचर रहता है, उसमें भी ये पौधे आपके ग्रोथ करेंगे और बढ़िया फ्लावरिंग देंगे। अगर आपका टेम्परेचर अगर आपके वहाँ नॉर्मल ठंडा रहता है, अगर आप ठंडे प्रदेश से हैं तो ये पौधे आपके साल भर चल जाएंगे और इनमें फ्लावरिंग बहुत बढ़िया मात्रा में आप ले सकते हैं। तो मैं आपको ये आठ पौधे के बारे में बताऊंगा। उससे पहले जो चैनल में नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें और अपनी क्वेरीज वगैरह जितनी है वो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। दोस्तों नमस्कार, YouTube channel nature in third floor में आपका स्वागत है। ये मैं जो आठ आपको जो पौधे बता रहा हूँ, आठ पौधे, ये आप अपने गार्डन में अभी लगा सकते हैं nursery से लाकर। इनमें से सबसे पहला आता है Cineraria. ये जो आप सामने देख रहे हैं ये Cineraria का पौधा है। इसमें देखिए आप अलग-अलग कलर के, अलग-अलग शेड के फूल होते हैं, जो एक बहुत छोटा पौधा होता है। इसमें आप देखिए कलियां कितनी सारी खिलती हैं। अगर आप ये पौधा, एक पौधा अगर अपने प्लांट, अपने गार्डन में लगाते हैं तो उसमें हज़ार फूल कम से कम आप ले सकते हैं। ये हज़ार फूल लेने की ट्रिक ये की है कि आप अगर nursery से कोई पौधा लाते हैं, उसमें अगर कोई कली खिली हुई है, शुरुआत की जो कली खिलती है, अगर आप उसको तोड़ दें तो उसमें से दो या चार नोट जो जितने निकलेंगे वो आपके फूलों को ज़्यादा मात्रा में नोट से आएंगे। और ये देखिए दूसरा जो मैं आपको दिखा रहा हूँ Calendula. Calendula का पौधा सर्दियों का बेस्ट फ्लावर है। इसमें दो तीन वैरायटी इसमें मेरे पास हैं। इसमें से एक जो है ये, ये डबल साइडेड का है और ये सिंगल साइडेड का। डबल साइडेड के मैंने दो तीन प्लांट पुराने जो मेरे बीज थे उनसे ग्रो कर रखे मैंने। उसके बाद ये देखिए मैंने इनको अलग-अलग pot में लगा दिया है, जो कि दस इंच के pot हैं। इसमें देखिए कितने फ्लावर आ रहे हैं और इसमें कलियां भी भरपूर मात्रा में आती हैं। इसको आप अगर अपने गार्डन में लगाना चाहते हैं इस समय आप इसको लगा सकते हैं nursery से लाकर, जिससे कि आपके गार्डन में एक वैरायटी और आ जाएगी Calendula की, और आपका गार्डन जो है ये Calendula से भी फूलों से महका रहेगा। तीसरी वैरायटी जो है आती है आपकी ये Coleus, Coleus का प्लांट है। ये इस समय आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और अगर आप इसको nursery से लाना चाहते हैं तो इस समय आप इसकी केयर करके अच्छे से, इसमें जो फ्लावर तो इसमें नहीं आते हैं लेकिन जो इसकी पत्तियां हैं वो फूलों से कम नहीं है। देखिए इसमें कलर अलग-अलग कितने बढ़िया आते हैं। इसको आप गार्डन में अपने ऐड कर सकते हैं।
एक जो मैं पौधा आपको ये बता रहा हूँ, ये है Salvia का पौधा। Salvia के पौधे में भी फ्लावरिंग अच्छी होती है और इसके जो पत्ते का शेड है वो भी अच्छा आता है। एक पौधा मैं आपको और बता रहा हूँ, Dianthus. Dianthus को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इस समय ये कटिंग से भी ग्रो हो जाते हैं और अगर आप nursery से लाते हैं तो ये आपका हमेशा के लिए बना रहेगा ये प्लांट में, ये कभी ख़राब नहीं होता है पौधा अगर इसकी केयर अच्छे से करी जाए। इसमें भी अलग-अलग कलर के शेड आते हैं। मेरे पास अभी तीन चार कलर के हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए, इसमें अभी मैंने पौधों की गुड़ाई वगैरह करके इसको धूप में रखा है। इसको पूरे दिन की धूप देंगे तो इस समय जो Winter flower हैं वो आपके जितने प्लांट हैं उसमें अगर पूरे दिन की धूप रहेगी तो उसमें अच्छी फ्लावरिंग होती है और पौधा भी ग्रोथ करता है। एक जो मैं पौधा आपको एक और बता रहा हूँ, यह है Dahlia प्लांट। Dahlia का प्लांट एक ऐसा प्लांट है जो कम से कम तीन चार महीने अभी आपका चल जाएगा। इसको आप बल्ब से भी यूज ग्रो कर सकते हैं और अगर, अगर आप nursery से लाते हैं तो उसकी केयर मैं आपको अगले वीडियो में बन-, बता दूंगा। इसकी केयर आप अच्छे तरीके से करेंगे तो इसमें भी फूल बड़े मिलते हैं आपको। इसमें मेरे पास दो तीन वैरायटी हैं। ये बड़े फूल वाला वैरायटी का Dahlia है। इसका अभी कलर आपको नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि इसमें अभी बडिंग स्टार्ट हो रही है और नीचे छोटी कलियों वाले पौधे हैं। एक पौधा मैं आपको और बता रहा हूँ, Gazania. Gazania प्लांट जो है आप सर्दियों में ग्रो कर सकते हैं। सर्दियों में इसमें अच्छी फ्लावरिंग होती है। ये कम से कम आपका फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई तक ये बढ़िया चलता है। उसके बाद थोड़ा सा गर्मी स्टार्ट होती है। अगर आपके वहाँ ठंडा है तो ये पौधा आपका तीन चार महीने और चल सकता है। इसमें भी अच्छी फ्लावरिंग होती है। इसमें भी एक ट्रिक आप अपना सकते हैं। अगर इसमें आ, कोई नया फूल आ रहा है तो उसको आप तोड़ के उसमें जो है नए ग्रोथ पा सकते हैं। एक पौधा मैं आपको और बता रहा हूँ, ये है Petunia. ये लास्ट मेरा पौधा जो है आठवें नंबर का, ये Petunia है। देखिए कितने ग्रो हो रखे हैं। Petunia भी इस समय आप लगाएंगे तो दो तीन महीने इसमें भी फ्लावरिंग अच्छी ले सकते हैं। इसकी भी एक ठीक है, स्टार्टिंग की आप पिंच कर दीजिए जितने नोड हैं इसमें, जि-, जितनी नई नए जो नई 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 ब्रांच आएंगी उससे आप अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग ले सकते हैं। पुटिन, Petunia का प्लांट अगर आपने लगा लिया है, इसको आप बीज भी कलेक्ट करके आगे रख सकते हैं। दोस्तों, मेरा वीडियो कैसा लगा आपको?